हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 3 की worksheet number 15, जो कि 1 सितंबर 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है English. और बच्चों, आज हम हमारी बुक मैरी गोल्ड का यूनिट 1 पढ़ने वाले हैं, जो कि है The Magic Garden. तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। Hello dear students, hope you are doing well. उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छा कर रहे होंगे। We have read the story The Magic Garden given in our text book. तो हम हमारी ये जो स्टोरी है जो हमारी टेक्स्ट बुक में दे रखा है The Magic Garden, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। Now let's further understand the lesson by doing some exercises given below. तो चलिए हम अपने इस लेसन को, इस स्टोरी को और अच्छे तरीके से पढ़ते हैं, समझते हैं इन क्वेश्चंस के थ्रू। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 1 है, let's try and understand the words better by matching them with their pictures. तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स दे रखे हैं और उनसे रिलेटेड यहाँ पे पिक्चर्स दे रखी हैं। हमें वर्ड्स को उनकी सही पिक्चर के साथ मैच करना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे पहला क्या है, गार्डन। और गार्डन पिक्चर में कहाँ बना हुआ है, ये रहा, तो इसको हम इसके साथ मिला देंगे। दूसरा है वाटरिंग can, यानी कि गार्डन में या पेड़ पौधों को जब हम पानी डालते हैं तो किसी बॉटल से डालते हैं, तो वो बॉटल कहाँ है, ये रही, तो इसको हम मिला देंगे इसके साथ। नेक्स्ट है गार्डनर्स, यानी कि बगीचों में जो पेड़ पौधे लगाते हैं, फूल उगाते हैं, जिसको हिंदी में हम कहते हैं माली, वो कहाँ पे हैं, ये रहे, तो गार्डनर्स को हम इनके साथ मिला देंगे। तो पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब हम देखते हैं question number 2। Look at the sentences given below. They have been spoken by someone in the story The Magic Garden. यहाँ पे दो सेंटेंसेस दे रखे हैं और ये दोनों सेंटेंसेस स्टोरी में किसी ने कहे हैं और ये स्टोरी है The Magic Garden. इसमें अलग-अलग लोग थे, बर्ड्स थीं, तो उनमें से किसी ने ये दो सेंटेंसेस बोले हैं। Let's find out who spoke these sentences in the story. तो आपको ये पता लगाना है कि ये सेंटेंसेस किसने बोले हैं। ठीक है, देखो पहला सेंटेंस क्या है, they are kind and they bring bread for us, कि ये सब बहुत काइंड यानी दयालु हैं और ये सब हमारे लिए क्या लेकर आते हैं, ब्रेड लेकर आते हैं, यानी खाने के लिए कुछ लेकर आते हैं। तो ये स्टोरी में बोला था एक टाइनी बर्ड ने। टाइनी मतलब होता है छोटा, टाइनी बर्ड मतलब एक छोटी सी बर्ड ने ये चीज़ कही थी। ठीक है, अ टाइनी बर्ड। इसको चलो मैं एक बार दोबारा लिख देती हूँ, अ, इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं।
तो यहाँ हम लिख देंगे अ टाइनी बर्ड। तो फर्स्ट वाले में किसने ये सेंटेंस बोला है? तो एक छोटी सी बर्ड ने बोला है। तो फर्स्ट का आंसर हमने कंप्लीट कर लिया, फर्स्ट सेंटेंस। अब हम देखते हैं सेकंड सेंटेंस। सेकंड सेंटेंस क्या है? I love the marigold in its golden dress. मुझे मैरीगोल्ड बहुत पसंद है जो कि अपनी गोल्डन ड्रेस में होता है। तो ये लाइन किसने कही थी? तो ये लाइन अगर हम ये स्टोरी देखते हैं तो उसमें एक बच्चे ने कही थी। तो इसका हम आंसर लिख देंगे अ चाइल्ड। इसका आंसर हम क्या लिखेंगे? अ चाइल्ड। ठीक है, अब देखो इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट कर लिया। ठीक है, फर्स्ट सेंटेंस बोला एक बर्ड ने और सेकंड सेंटेंस बोला एक छोटे बच्चे ने। इसके बाद हमें नेक्स्ट एक्टिविटी दे रखा है talk time. Dear children, look at the picture given on the right hand side carefully. आपको इस पिक्चर को ध्यान से देखना है। What do you think the boy and the girl in the picture are talking about? तो आपको क्या लगता है कि इस पिक्चर में जो बॉय है और ये गर्ल है आपस में क्या बात कर रहे होंगे? Imagine and create their dialogues. तो आप सोचिए और इनके डायलॉग्स को क्रिएट करिए। Say them out loud and write them in your notebook. तो इनको ज़ोर से बोलिए और इनके डायलॉग्स को अपनी नोटबुक में लिखिए। You may take the help of your elders too. और इसके लिए आप अपने एल्डर्स की हेल्प भी ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं ये आपस में क्या बात कर रहे हैं। तो देखिए इस एक्टिविटी में ये बॉय बोलता है व्हाट आर यू डूइंग, तुम क्या कर रही हो? तो लड़की बोलती है I am feeding the parrot, मैं पैरट को खाना खिला रही हूँ। फीडिंग का मतलब होता है खाना खिलाना। ठीक है, तो आप इसको अपनी नोटबुक में लिख लेंगे। और इसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे कुछ सजेशन है कि बच्चों को पाठ में दिए गए नए शब्दों से वाक्य बनाने के लिए प्रेरित कीजिए। तो आप अपनी बुक को ओपन करेंगे और ये चैप्टर निकालेंगे जो हम पढ़ रहे हैं और उनमें से आप पांच वर्ड्स को छांटेंगे, पाँच या दस वर्ड्स जैसा आपको अच्छा लग रहा है, उन वर्ड से आप नए सेंटेंसेस बनाएंगे। ठीक है, और सेंटेंस बनाना आप सबको आता है। जैसे मान लो मैंने अम, एक वर्ड इमेजिन किया, हाँ, मैंने यहाँ से एक वर्ड ले लिया गर्ल। तो अब गर्ल से अगर मुझे कोई सेंटेंस बनाना है तो मैं कैसे बनाऊंगी? ऐसे I am a girl, मैं एक लड़की हूँ। ये बन गया सेंटेंस। तो ऐसे ही आपको पाँच या दस वर्ड्स आपको अपनी बुक से चूज़ करने हैं और उन वर्ड से इन सेंटेंसेस को बनाना है, ठीक है। तो I hope ये WORKSHEET आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी एंड ये वीडियो भी आप सभी को बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.